ये क्या आप इस रेसिपी को सीखना चाहते हो? तो चलिए हम सिखा देंगे, कोई बड़ी बात नहीं। तो चलिए सबसे पहले हम एक पतीला लेंगे, गैस जलाएंगे और उसे गैस पे रख देंगे। तो पतीले में ऑलरेडी ठंडा पानी था, उसमें हम गर्म पानी मिक्स कर देंगे जो हमने स्टार्टिंग में रखा था केटल में। फिर उसके बाद हम प्याज लेंगे 5 से 6 पीस, उसे छील लेंगे और उसे चक्कू से काट देंगे बढ़िया से, एकदम बढ़िया से काटना, याद रखना, हाँ कुछ इस तरह से, ठीक है। तो आप सीख रहे हो ना जो मैं सिखाना चाह रहा हूँ आपको, बढ़िया से ना सब प्याज को काटना इस तरह से। और ये कट चुके हैं। इसके बाद हम टमाटर लेंगे, टमाटर को भी नाले ऐसे ही काटेंगे, उसके ऊपर के उड़ा देंगे जो खराब पीस है तो उसको हटने के बाद फिर कटना स्टार्ट करेंगे। फिर लहसुन लेना है, लहसुन को भी सब छीलना है, सीधी सी बात है। आपको समझ आती तो ठीक है, नहीं आती तो फिर भी देखो ना, जबरदस्ती सीखो। अब धनिया लिया है, धनिया को भी इसी से तरह काटना है बढ़िया से, वो बढ़िया बढ़िया से काटना है ऐसे ही, है ना। वैसे काटने के बाद हमारे हो गए रेडी। और लहसुन भी मैंने काट लिए थे, मैंने दिखाया नहीं, मेरे को नहीं लगा ना दिखाने का मन, इसलिए मैंने दिखाया नहीं। अब नूडल उस पानी में डाल दिए और उबलने रख दिए। ये लिए हमने थोड़े से मूंगफली के दाने, वाइट तिल और थोड़ी सी मिर्च वाली तीखी वाली मिर्च। फिर अदरक भी चॉप कर दिए, अंडे भी हमने बॉईल कर दिए और छील भी लिए। देखा ना हम कितने फास्ट है। फिर उसके बाद हमने एक फ्राई पैन में तेल डाला, उसको रखा पकाने। फिर उसके बाद जो हमने नूडल निकाले हुए थे ना, उसको में लगा दिया हमने तेल। फिर उसके बाद हमारा तेल भी पक गया। उसके बाद डालते हैं हम अदरक और लहसुन। अदरक और लहसुन डालने के बाद उसे हम करेंगे लाल। फिर आएगी बारी प्याज की। पहले तो इनको होनी है ना पूरी तरह अच्छे से लाल हो गया लाल। अब आए भाई प्याज के, अब होना प्याज का बुरा हाल। इसको भी करेंगे हम फिर से लाल। मेरे को बहुत मजा आ रहा है, आप लोगों को देखने को मजा आ रहा है नहीं आ रहा है प्लीज कमेंट करना जरूर। हाँ, टाइम पास नहीं करना, कमेंट करना। ये कर दिए हमने प्याज को लाल लाल अदरक और लहसुन में मिक्स, और ये देखो हो गया ना प्याज भी लाल। फिर उसके बाद ये तो टमाटर ही लाल है, इसमें तो कुछ करने की जरूरत नहीं है, बस इसको तो गलाना है, ऑलरेडी लाल है ये तो। अब टमाटर को भी हम अच्छे से गलाएंगे पूरी तरह बढ़िया ढंग से।
देखा कितना फास्ट चलाता हूँ मैं। फिर ये जो मूंगफली के दाने थे, वाइट तिल थे, ये भी हमने डाल देने इनमें और मिक्स कर देने बढ़िया से। और फिर चलाना हमने इसको बढ़िया से ऐसे तरह, देख लो। हाँ, फिर डाली हमने हल्दी, वो भी अपने idea से डालनी है अच्छे से ना, ताकि आपका ना ये झोल बन रहा है ना, जो सूप, इसको बोलते हैं झोल। फिर हमने डाली Ajinomoto, देखो लिमिट से डालेंगे और लिमिट का ही खाएंगे, ज़्यादा खाएंगे तो कोई चीज़ नहीं पचती है, तो इसलिए डरिएगा ना, टेस्ट तो यही बढ़िया देता है। फिर नमक भी डाल देना है अपने टेस्ट के अनुसार, और दोनों चीज़ ना अपने हिसाब से डालनी टेस्ट के अनुसार ना, फिर तभी तो बढ़ना अच्छी बात है। फिर हमने 5 से 6 पीस मिर्च तीखी वाली डाल दी और धनिया डाल दिया बंद करने के बाद लास्ट में। ये मिर्च को मैंने पहले ही रोस्ट किया हुआ था फ्राई पैन में, तो उसके बाद सबको मिक्स करना है, एक थाली में खाली करना है। थाली में कैसा खाली हुआ देखा, खाली होने के बाद हमने जिस कढ़ाई में हमने इसको पकाया था उसमें हमने पानी डाल देना है जो हमने गर्म किया था, है ना। फिर हमने जो मसाला बनाया था उसको मिक्सी में डाल के बढ़िया से पीस देना। ऐसा पीसना ना, ऐसा पीसना ना, ऐसा पीसना भाई की दर्शना, बढ़िया से पीसना है इसको, बढ़िया से, हाँ एकदम बढ़िया से, कंजूसी नहीं करनी कोई, है ना। बिजली जाती है जाने दो, बट खाना तो राज्य की तरह खाना ना। अब डाला इसमें पानी, पानी डालने के बाद इसको घुमाना, ऐसा घुमाना, क्या बताना यार कैसा घुमाना। और ये देखो ऐसा घूमता है अंदर से मिक्सी, देखा था आपने, अभी मैंने दिखाया ना, पता लगा ना, ठीक है। और सब जितने भी बनाए थे हमने सबको ऐसे ही घुमा देना है बढ़िया से, हाँ ढंग से घुमाना। फिर जो पानी में उसको डाल देना है। इसको मैंने थोड़ा पहले भी डाल दिया था तो आप लोगों को दिखाया नहीं वो मैंने ना, तो अभी मैं लास्ट में जो बचा हुआ था ना वो डाल रहा हूँ, वो दिखा रहा हूँ, है ना। इसमें तो कोई दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए ना, क्यों। फिर उसके बाद इसको उबालना है, सोया सॉस डालना है हमने 1.5 चम्मच जैसा, है ना। उसके बाद हमने डालना है इसमें टमाटो सॉस, कोई सा भी चलेगा रो। फिर ऊपर ये झाग उठ रहे हैं ना, इसको निकाल के फेंकना है सब। ये ना थोड़ा अच्छा नहीं देता टेस्ट ना, सब खराब कर देता है। और ये देखो ये किया मैंने टेस्ट, और ये लगा मेरे को बड़ा स्वादिष्ट। अब लेना हमने बॉल, बॉल में पाना है नूडल, और नूडल पाने के बाद फिर पाना है इसमें झोल जो हमने सूप बनाया था, ये भर देना है पूरा बॉल।
ये आप वेज भी बना सकते हो, चिकन भी बना सकते हो, मटन भी बना सकते हो, आपका मन चाहे जो बनाओ यार, आपने जो खाना है, हम कौन होते बोलने वाले। तो मैंने तो अंडे वाले डाले, अंडे थोड़े सस्ते थे ना मार्केट में तो ले लिए मैंने, थोड़ा अंडे डाल दिए। फिर जो हमने थोड़ा सा बचाया हुआ मसाला था ना वो भी डाल दिया ऊपर से ऐसे। अब इसमें थोड़ा सा पालक डालेंगे हम और उसके बाद धनिया डाल देंगे ऊपर से। ये देखो दिखाया ना मैंने आपको नया स्टाइल वाला thuppa, क्या ढाबे वाला thuppa खाते रहते हो।
दे तो भाई इसको उठा दो।
कभी ऐसे घर में भी खुद बना के ट्राई कर लिया करो। और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी मेरे को बताना और कमेंट करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। Thank you.